दोस्तों, आज हर व्यक्ति, फिर चाहे वो शिक्षित हो या अशिक्षित हो, बच्चा हो या बड़ा, शहर में रहता हो या गांव में, आजकल की बिगड़ी हुई लाइफ स्टाइल और गलत खान पान के कारण वे किसी न किसी रूप में कब्ज से पीड़ित हैं। किसी को हल्की कब्ज है तो किसी को काफ़ी कठोर कब्ज है। कब्ज के कारण ही उन्हें एसिडिटी, सिर दर्द, पेट दर्द, पेट में गैस, अपच, भूख ना लगना, पेट साफ ना होना, बवासीर जैसी काफ़ी घातक बीमारियां हो जाती हैं। वही लोग इनसे छुटकारा पाने के लिए व पेट साफ करने के लिए दवाइयों का सेवन करते हैं। वही दवाइयाँ उन्हें कमज़ोर और अन्य गुप्त रूप से नुकसान पहुंचाती हैं। दोस्तों, अगर आप इन समस्याओं से निजात पाने के लिए व पेट साफ करने की दवाइयाँ खा खा कर थक चुके हैं और आपने हर प्रकार की कोशिश कर ली है, किंतु फिर भी अगर एक बार में पूरा पेट साफ नहीं होता है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी स्पेशल होने वाली है। आप सभी को मेरा नमस्कार, आपका हमारे चैनल में स्वागत है।
दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहें।
तो अब चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों, इन सभी समस्याओं से निजात पाने के लिए अब वह कीजिए जो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। इसके जरिए आपके शरीर की हर प्रकार की समस्या खत्म हो जाएगी, पेट की सभी बीमारियां बिल्कुल ठीक हो जाएंगी। सबसे बड़ी बात यह है कि इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। आप इसे ज़िंदगी भर कर सकते हो। इसे हर उम्र के व्यक्ति द्वारा किया जा सकता है, क्योंकि ये कोई जड़ी बूटी, दवाई, काढ़ा व चूर्ण जैसा कुछ भी नहीं है। दोस्तों, अगर आप कोई दवाई खा रहे हो तो वो आप खाते रहिए, उसको खाने के साथ साथ आप वो भी कीजिए जो मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको अपनी लाइफ स्टाइल यानी अपनी दिनचर्या को ठीक करना होगा। अब उसमें आपको क्या-क्या बदलाव करना चाहिए ये आप ध्यान से सुनिए। सबसे पहले आपको रात को जल्दी सोना चाहिए और सवेरे को जल्दी उठना चाहिए, यानी आप रात को करीब 10 बजे तक सो जाएं और सुबह को करीब 5 से 7:30 बजे तक उठ जाएं। दोस्तों, जल्दी सोने का मतलब ये नहीं कि आप बेड पर ही पड़े रहें, आपको सो जाना है और पूरी नींद लेनी है। इसका 90% फ़र्क पड़ता है पेट साफ होने में, यानी कब्ज को जड़ से ख़त्म करने में। आपको हफ्ते भर में ही इसका असर मालूम पड़ जाएगा। दिन में आपको बिल्कुल भी नहीं सोना है, आप केवल रात को ही सोएं, दिन में कभी भी ना सोएं। यदि किसी कारणवश आप रात को नहीं सो सके तो आप कुछ देर के लिए दिन में सो सकते हैं, लेकिन रोज़ाना नहीं। अब आपको अपने खाने पीने का समय फिक्स कर लेना है, यानी आपको खाना खाने का एक पक्का और सही समय चुनना चाहिए और फिर रोज़ाना उसी समय आपको खाना पीना चाहिए।
दोस्तों, शुरू शुरू में आपको ये सब करने में थोड़ा अटपटा लगेगा क्योंकि आपके शरीर को इसकी आदत नहीं है, किंतु कुछ दिनों में आपका शरीर इस आदत को अपना लेगा। इस प्रकार आपको केवल अपनी दिनचर्या यानी टाइम टेबल ठीक करना है। हर चीज़ का टाइम टेबल आपको ठीक करना है, फिर चाहे वो सोना जागना हो, खाना पीना हो या नहाना धोना हो। इस प्रकार आपकी कब्ज जड़ से ख़त्म हो जाएगी और शरीर से भी सभी रोग छूमंतर हो जाएंगे। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो और ये जानकारी दोनों अच्छी लगी होंगी और आपके लिए फ़ायदेमंद होंगी। तो दोस्तों, अब हमें आज्ञा दीजिए।